बैरिस्टर नरेंद जी सिंग इस्मृती ब्याख्यान के इस समारोह में मंच पर उपस्थित उत्तर प्रदेश के राजपाल स्री रामनाईग जी क्रसी सिक्षा एवं अनुसंदान मंत्री स्री सूर्प्रताप साही जी ब्रह्मावर्थ सनातन धर्म महामंदल के अतक्ष स्री वीरिन जी सिंग जी चतिस गर्ड मुख न्यायले उच्छ न्यायले के पूर्व मुख न्यायदीस और इस कालिश के विजिटर से यतीन्र सिंग जी सभागार में उपस्तित अन्य गर्मान अतितिगर्ण देवियों और सज्जनु आज महा सिवराती का पर्व है इस उसर पर मैं आप सभी को अपनी शुब का मनाएं और बधाई प्रिशित करता हूँ कभी कभी किसी व्यक्ति के बारे में जब कुछ आधिक कहा जाए तो ऐसा लगने लगता है कि जिस प्रकार से एक वो छड़ भी आते हैं सोक सभागा है वो जनु और उस समय उस व्यक्ति के बारे में जो ना भी जानता हो जिसको कभी ना भी किया हो जो की बहुत दूरी दूर तक भी ना हो लेकिन लगता है कि नहीं नहीं जितनी भी प्रसंसा की जा सकती है कर लो, ऐसे ही लेकिन मैं उसके पीछे जो आपकी सदभावना है उसका मैं सम्मान करता हूँ, इस छेत्र के सजग और विशिस्ट नागरिकों से भरे हुए, इस सभागार में मुझे कई परचित चेहरे बाहर भी मिले, यहाँ पर भी दिख रहे हैं, आप सब के बीच यहाँ करके मैं बहुत खुसी कानवो कर रहा हूँ, मेरे लिए यह कालेज, यह परिसर भी जाना पैचाना है, आज यहाँ के विदी भवन का लोकारपन करके मुझे प्रशन्नता हुई है, इस औसर पर बैस्तर नरेंजी सिंग की इस मती में, इस आयुजन करने के लिए मैं सभी आयुजुकों को बधाई भी देता हूँ, इस विद्याले के बारे में यहाँ पर मुझे सिक्षा हासिल करने का सभभाग नहीं मिला, वो BNST कालेज, इसी महामंडल की जो दूसरी संस्ता है, अच्छा विद्याले था, वहाँ पढ़ाई की, उसके पस्यात में जो आगे की सिक्षा थी, B.com और L.L.V., वो D.V. कालेज से किया, लेकिन जब मैं BNST कालेज में था, तो वो आज भी मेरी मेमोरी में यहाँ पर है, इस कालेज में एक पर्व मनाया जाता था, जन्मास्ट मी का, अब मुझे आज पता नहीं कि उसको मनाया जाता और किस लेविल पर मनाया जाता, लिए उस समय हम लोगों को भी आमंत्रत किया जाता था, बिनस्दी कालेज के लोगों को यहां के, सब लोग आते थे और एक बहुत बड़ा हाल था, उस हाल में हम सब लोग बैठते थे, वो प्रभू, श्री कृष्ण के बारे में कु पूजा, अर्चना और ये सिल्सला चलता रहता था लग बारा बज़े, राती तक, क्योंको उनका जन्मी बारा बज़े होता है, और उसके पस्चाथ, हम सब लोग एक अत्रे थिसली होते थे, क्यों उसमें जो पंजीरी, पंजीरी, पंजीरी और उसके साथ मुझे चर्णा को हम सेलिब्रेट करने जा रहे हैं, लेकर उस समय हम लोगों में कभी-कभी होर भी लगती थी, और होर ये लगती थी, कि जिसने एक बार ले लिया, उसकी कोशिस रहती थी, ने दुबारा फिरते, लेकिन ये उस समय की सोच का, सोच व्यक्ति में धीरे-धीरे बढ़ती है, आज मैं महसूस करता हूँ, ये चीज हमने शेयर की है आपसे, लेकिन इसका कहीं गलत अर्थ ये ना लगा लिया जाए, कि मैं प्रारमधिक दिनों से भी इस प्रकार की चेस्टा करता रहा है, लेकिन उससे एक चीज जहलक मिलती है, कि समाज किस दिसा में जा रहा है, और हम सब लोग की स्वाभाविक, एक वैज्यानिक, इसको हुमन सैकलोजी कहते हैं, वो उसी तरफ बढ़ता है, उसी तरफ बढ़ता है, परिवार वाले भी उसी के लिए प्रेरित करते हैं, जो कोई भी आपको मिलेगा, आपका इस्तिमित होगा, रिस्तिदार होगा, वो भी ऊसी दिशा में, कि देखे वो विक्ति का कितना विकास हो गया, वो विक्ति कहा से कहां तक पहुझ गया, और किसके माध्यम से, सिक्षा के माध्यम से उतनी उचाई तक नहीं पहुचा, लेकिन वो दूसरे, जो गैर सिक्षा से जुड़े हुए जो कुछ प्रछलन है, उनके माध्यम से बहुत आगे तक पहुँच लिया और इस प्रकार की सोच पर मुझे लगता है कहीं ने कहीं रोक लगाने की जरूरत हम सब की जिम्मेदारी है। से लेकर चंदर से खरा जाद गड़े संकर विद्यार थी। जंडागीत लिखने वाले कवी श्यामलाल पारसत ने निरटा, देश प्रेम और वलिदान के बहुत से उंचे आदर से स्थापित की रहे हैं। जनोंने गीत लिखा था जंडा उंचा लहे हमारा। विजयी विश्वतिरंगा प्यारा। उस जन्डे की सार्थकता मुझे लगता है कि जो स्वतंदता आंदोलं के दोरान थी। उससे बढ़चड करके आज उसकी प्रासंगेकता और भी बढ़ गई है। और इसलिए मैंने एक बार मुख्मंत्री जी से अन्रोथ किया। मुख्मंत्री जी हम सब लोगों के लिए गर्व का विशय है कि उत्तर प्रदेश अब उत्तर प्रदेश ने भी कानपुन नगर के समीप एक कस्वे में जो पैदा हुए थे श्यामलाल पार्षट जी श्यामलाल गुपता पार्षट उपार्षट सायद उनको उपादी दी वही थी वह इस गीत के लिखने वाले हैं तो मुख्मंत्री जी ने सहार सो सुईकार किया कि हम चलेगे सब लोग मिल करके चलेंगे पहले उनके गाउं में जितना भी हम कुछ विकासकार करा सकते हैं वो करा लेते हैं क्योंकि उनकी इसमृति को नमन करने का आज हमारे पास अन्न कोई साधन नहीं है इसके अत्रिक्त की उनकी स्मिति को हमेशा हमेशा के लिए बनाए रखने के लिए सरकार कुछ काम कर सके हैं वो छड़ भी आएगा हमारी आजादी की लड़ाई और नव समाज के नव निर्मान में वकीलों की बहुत ही बड़ी भूंका रही है बैरिस्टर से मात्मा बनने तक की यात्रा इसका सबसे बड़ा उदार है गांदी जी की पीरी से थोड़ा पहले ही वकालत सुरू करते हुए समाज को योगदान देने की सराहनी परंपरा सुरू हो चुकी थी जो उनकी पीरी में और भी मजबूत हुए राय बादुर बिक्रमा जी सिंग जिनकी इस्मृती भी ये कालिस संचालत है भी गांदी जी की पीरी के ही थे उन्होंने भी वकालत राजनीती और व्यापार से जुड़े रहकर समाज और संस्कृती को योगदान देने के लिए ब्रह्मावर्थ सनातन धर्म महामंडल की स्थापना की मुझे बताया गया है कि ये महामंडल 107 साल पहले स्थापित किया गया था इसके तहट कई सिक्षण संस्थान खोले गए मैं भी इस महामंडल द्वारा स्थापित और संचालत बिनस्डी कालिज का विद्यार्थी रहा हूँ इस महाविद्याले में दिन्द्याल उपाद्याजी विद्यार्थी हुआ करते थे मुझे बताया गया है सन 1937 से 1949 तक इसी कालिज के छात्रावास में रहकर उन्होंने अपनी बीए की पढ़ाई पूरी की और प्रत्थम सेनी के साथ इस नातक की उपादी प्राप्त की उनके राजनेतिक जीवन की बुनियाद इसी कालिज में उनके विद्यार्थी जीवन के दोरान पड़ी आधनिक भारत के चिंतन और राजनीती को एकात्मानोवाद और अंत्योदय जैसे आदर्सों से सम्रद करने वाले दिन्द्याल जी भारत की गौरोशाली संस्कृती के एक महान प्रतनिधी के रूप में अमर हुए हैं। उनका यहां का पूर्व चात्र होना इस महाविद्याले के लिए बहुत ही गौरोग की बात है। इस रूप से सक्षम बनाती है। कानून और कानून से जुरी प्रत्रियाओं की सामाजिक बदलाओं में मातपूर्ण भूमिका होती है। यहां देश की नियाय बिवस्ता से जुड़े लोग भी उपस्तित हैं। यह सभी को मालूम है कि हमारे देश की बिवस्ता में जन लिवस्ताने के संगर्श को नज़्क से देखा है। नयाय पालिका ही सबका सहरा होती है। गरीबों के लिए नियाय प्रक्रिया में होने वाले बिलंब का बोज बहुत भाली बढ़ता है। लेकिन भारत की नियाय प्रणाली पर लोगों की आस्था अभी भी बनी हुई को दूर करने के लिए नियायक सुधार लाने के लिए हम सब को निरंतल प्रयास करते रहने चाहिए मुझे ये जानकारी आप सब के साथ साजा करने में खुसी हो रही है कि लंबित मामलों का सीकृता से निप्टारा करने के लिए कई उच्छ नियायले प्रभावी कदम उठा रहे है बिलंब के अलावा एक और गंभीर समस्या ये है कि नियाय पाने के लिए जो गरीब मुखिल पैसा खर्च करता है और जिसके लिए पूरी प्रक्रिया सबसे अधिक महत्पूर है वही इस प्रक्रिया के बारे में कुछ भी नहीं जान पाता है वह पूरी तरह से अपने वकील या अन्न लोगों पर आस्रित रहता है निचली अदालतों में तो इस्थानी भासाओं में काम होता है लेकिन उच्छी नियायलों में अंग्रेजी में ही काम होने का चलन है उच्छ नियायले द्वारा निर्णेयों और आदेशों की सत्प्रक्लिपी का इस्थानी भासा में अनुवाद उपलब्द कराने की बिवस्ता होनी चाहिए मुझे आप सबको ये बताने में खुशी हो रही है कि 36 गड़ जहां पर हमारे यतिन सिंग जी हाई कोट के जज रह चुके हैं 36 गड़ उच्छ नियायले ने अंग्रेजी में दिये गए निर्णेयों और आदेशों के साथ साथ उनके हिंदी अनुवाद भी उपलब्द कराने की नई सुरुवाद कर दी है अनकई उच्छ नियायले भी इस निसा में आगे बढ़ रहे हैं और मुझे विश्वास है कि अगले आगामे दो या तीन महिनों में इन सब के सुखत प्रणाम हम सब को देखने को पिलेगे मुझे उमीद है कि यहां से सिक्छा प्राप्त कर देवाले विद्यार्थी जब देश की नियाय बवस्ता से जुड़ेंगे तो जरूरत मन्द और गरीबों को यह थोचित नियाय उपलब्द कराने में अपना योगदान देंगे मैं आशा करता हूँ कि यहां के सभी विभागों के विद्यार्थी भी सिक्छा के साथ साथ यहां के प्रवुद नागरिकों से मार्क दर्सन प्राप्त करके समाज और देश को बेहतर बनाने के लिए प्रियास करते रहेंगे मैं एक बार फिर इस मृती व्यक्छान के आज़ुकों को बढ़ाई देता हूँ धन्वाद जैन